और दोस्तों आपके चेहरे पर instant brightness लाने का और आपके चेहरे के कालेपन को दूर कर चेहरे को गोरा निखरा हुआ खुबसूरत बनाने का एक बहुत ही बहतरीन home remedy में लेकर क्या जाया हूँ दोस्तों इस नुस्के में हम सिर्फ दो चीजों का इस्तिमाल करेंगे यह नुस्का बहुत ही छोटा सा है सबसे खास बात आप इसे बहुत ही जल्दी बना लेंगे और दोस्तों यह नुस्का जितना simple है उतना ही ज़्यादा कारगर है पहले week में ही दोस्तों पहले हफ़ते में ही आप लोगों को इसका result दिखने लगेगा और चेहरे को गोरा करने के लिए चेहरे के कालेपन को दूर करने के लिए जो चेहरी के रंगत आपकी खूग गई है उसे दोबारा वापस लाने के लिए यह नुस्का जो मैं आप लोग कारगर है इसे कैसे लगाना है दोस्तों यह भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा तो दोस्तों समय ना को बात वे सी देन उसके को शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले आप एक क्रीम ले ले जैसे कि मैंने यहाँ पर फेर लबली क्रीम ले लिया यह क्रीम आपको बड़ी कम दामों में मिल जाए इसानी से और यह क्रीम बहुत ही एक भरोसे मंद क्रीम है और काफी दिनों से बहुत सारा लोग इसे यूज करते हैं तो दोस्तों आप लगभग इतनी मात्रा में यह जो है आप इसकी क्रीम को निकाल ले उसके बाद दोस्तों हम क्या तरीके से बीच से काट लें ठीक है इस तरीके से दोस्तों नीमू के अंदर भी विटामिन प्रचूर मातरा में पाया जाता है इसके अंदर बहुत तरह के एंटी ओकसिदेंट्स पाया जाते हैं यह एक क्लिंजर का काम भी करता है आपके चेहरे पर जमें डर्ट को गंदगी को महल को बाहर निकालता है और पूर्स में जाकर स्किन को टौन करने के लिए अब बहुत ही जादा उपलोगी है अब दोस्तों हमें इस नुस्के को कैसे बनाना है और कैसे इसका इस्तमाल करना है यह सब मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताता हूँ इसके बाद दोस्तों आप क्या करें इसके बाद दोस्तों आप लगभग यह जो निम्बू है इसके रस को दो को सब्सक्राइब करना और घंटे के निशान को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को इस तरह की जानकारियां मिलती रहे और आप लोगों को स्वास्त लाब घर बैठे मिलता रहा है यह हमने निम्बू करस निकाल लिया अब क्या करना है दोस्तों आपको इसे यह जो क्रीम हमने निकाला था इसे इसमें डाल दें और इसे हम लोग अपने हाथों से पहले से मिक्स करेंगे दोस्तों जिस तरीके से दूध फट जाता है उसी तरीके से यह क्रिम पीस में जाके फट जाएगी लेकिन यह जो प्रिक है यह बहुत ही कारगर है इसके बाद दोस्तों आप इसे ले करके पहले इस तरीके से यह ऐसा लगेगा दोस्तों बिल्कुल इसके बाद आप इसे ले करके अच्छे से पहले दोस्तों अपने उंगलियों के सीरे से आप अच्छे से पहले अपने पूरे फेस पर लगाएं अपने फेस पर लगाके पहले इसे खलके हाथों से जंटली अपने इस फेस की मालिश करें दो से तीन मिनद तक मालिश करें जब आप मालिश करेंगे उसी समय आप पाएंगे कि दोस्तों जो आपके स्किन पर जो मैल है वो छूटने लगेगा क्योंकि यह बहुत ही पावरफुल होम रिमेडी है उसके बाद दोस्तों उसे आप लोग अच्छे से मालिश करने के बाद इस पूरे लेप को अपने चेहरे पर अच्छे से इस पूरे पैक को अपने चेहरे पर लगा लें और कम से कम आदे घंटे तक लगा रहने दें आदे आप धोलें दिन में एक बार इसका परियोग करें कुछी दिनों को परियोग से दोस्तों आप पाएंगे कि आपका चेहरा बहुत ही गोरा और निकरा हुआ लगने लगेगा